1917 से पहले रूस में पूंजीवादी व्यवस्था प्रचलित थी। इस व्यवस्था में उत्पादन के साधनों जैसे कृषि उद्योगों पर कुछ ही लोगों का अधिकार था। 1917 में इस व्यवस्था से दुखी होकर रूस के किसानों और मजदूरों ने क्रांति कर दी और पूंजीवादी व्यवस्था को उखाड़ फेंका। इसके बाद वहाँ समाजवाद के सिद्धांतों पर आधारित एक नई राजनीतिक व्यवस्था स्थापित हुई, जिसे साम्यवाद का नाम दिया गया। साम्यवाद या समाजवाद के सबसे बड़े समर्थक कार्ल मार्क्स थे। उनका कहना था कि मजदूरों की बुरी स्थिति का कारण पूंजीवाद है, इसलिए यदि मजदूर अपनी स्थिति को सुधारना चाहते हैं तो उन्हें पूंजीवाद को उखाड़ फेंकना होगा। इसके लिए मजदूरों को अपने लिए एक ऐसे समाज का निर्माण करना होगा जिसमें सारी संपत्ति पर सारे समाज का अधिकार हो और इस समाज का नाम साम्यवादी समाज होगा। इस प्रकार 1917 में रूस में पूंजीवाद को खत्म करके साम्यवाद के सिद्धांतों पर आधारित जो राजनीतिक व्यवस्था स्थापित हुई उसे सोवियत प्रणाली का नाम दिया गया था। इस सोवियत प्रणाली को 15 गणराज्यों ने मिलकर अपनाया था और उन्होंने मिलकर सोवियत संघ Union of Soviet Socialist Republic USSR की स्थापना की थी। इन 15 गणराज्यों में रूस सबसे बड़ा था, इसलिए हर मामले में उसी का दबदबा था। सोवियत संघ का पूरा शासन रूस की राजधानी मॉस्को से चलता था। इस सोवियत प्रणाली के द्वारा सोवियत संघ में कई व्यवस्थाएँ की गई थी, जैसे देश की अर्थव्यवस्था पर सरकार का नियंत्रण स्थापित किया गया, सभी नागरिकों के लिए एक न्यूनतम जीवन स्तर सुनिश्चित किया गया और इस न्यूनतम जीवन स्तर को बनाए रखने की ज़िम्मेदारी सरकार को दी गई। लोगों को मूलभूत आवश्यकता की वस्तुएँ जैसे रोटी, शिक्षा, स्वास्थ्य, बच्चों की देखभाल आदि रियायती दरों पर उपलब्ध करवाई जाने लगी। इससे जो घाटा होता था उसे सरकार द्वारा वहन किया जाता था। सभी लोगों को उनकी योग्यता के अनुसार रोज़गार उपलब्ध करवाना सरकार की ज़िम्मेदारी तय की गई। पूरे देश में एक ही दल अर्थात साम्यवादी दल का शासन स्थापित किया गया, लेकिन इस दल को जनता के प्रति जिम्मेदार नहीं बनाया गया। इस प्रकार से एक दल की तानाशाही स्थापित की गई। रेडियो, टेलीविज़न और समाचार पत्रों पर सरकार का नियंत्रण स्थापित किया गया। ऐसी स्थिति में लोगों को ना तो अपने विचार प्रकट करने का अधिकार था और ना ही वे सरकार के गलत कामों की आलोचना कर सकते थे। न्यायपालिका को भी सरकार के नियंत्रण में रखा गया। उसका काम सरकार के कामों को सही ठहराकर उसके कामों में सहयोग देना था। इस प्रकार न्यायपालिका स्वतंत्र नहीं थी। इस साम्यवादी व्यवस्था को अपनाकर सोवियत संघ ने काफ़ी प्रगति की। नियोजन के द्वारा इस देश ने जो विकास किया वह दुनिया के दूसरे देशों के लिए एक मॉडल बन गया।
दूसरे विश्व युद्ध के बाद सोवियत संघ एक महाशक्ति के रूप में उभरकर सामने आया। अमेरिका को छोड़ दें तो सोवियत संघ की अर्थव्यवस्था शेष विश्व की अर्थव्यवस्था से काफ़ी विकसित थी। सोवियत संघ के पास खनिज तेल, लोहा, इस्पात के विशाल भंडार थे। उसके पास काफ़ी उन्नत संचार प्रणाली थी। दूर दराज के इलाकों तक पहुँचने के लिए एक सुव्यवस्थित रेलवे नेटवर्क था। इसके अलावा सोवियत संघ का घरेलू उपभोक्ता उद्योग भी काफ़ी उन्नत था और यहाँ सुई से लेकर कार तक सभी चीज़ें बनती थी। हालाँकि वे गुणवत्ता के मामले में इतनी अच्छी नहीं थी। अपनी मज़बूत आर्थिक स्थिति के बल पर सोवियत संघ ने पूर्वी यूरोप के देशों को अमेरिका की चंगुल से बचाने के लिए आर्थिक सहायता भी दी। इस सहायता के द्वारा इन देशों की राजनीतिक व्यवस्था को सोवियत संघ की समाजवादी प्रणाली की तर्ज पर ढाला गया, अर्थात यहाँ साम्यवादी सरकारें स्थापित की गई। इसके कारण इन देशों को समाजवादी गुट के देश या दूसरी दुनिया के देश कहा जाने लगा। लेकिन अपने संसाधनों का एक बड़ा भाग अपने देश के विकास पर खर्च न करके पूर्वी यूरोप के अपने पिछलग्गू देशों के विकास पर खर्च करना सोवियत संघ को आने वाले समय में काफ़ी भारी पड़ा। लेकिन जैसे जैसे समय बीतता गया, सोवियत प्रणाली अपने नागरिकों की आकांक्षाओं को पूरा नहीं कर सकी। ऐसी स्थिति में नागरिकों का इस प्रणाली से मोहभंग हो गया। इस प्रणाली में कई ऐसी कमियाँ थी जो सोवियत संघ के विघटन का कारण बनी। 1945 में जब दूसरा विश्व युद्ध खत्म हुआ तो अमेरिका और सोवियत संघ दो महाशक्तियों के रूप में उभरकर सामने आए। ये दोनों देश अपनी अपनी शक्ति को दिखाना चाहते थे। अपनी अपनी शक्ति को दिखाने के लिए इन्होंने भयानक से भयानक अस्त्र शस्त्र बनाए। सोवियत संघ ने अमेरिका से ज़्यादा शक्तिशाली बनने के लिए अपने सभी संसाधनों को देश के आर्थिक विकास पर न लगाकर नए नए अस्त्र शस्त्र बनाने पर खर्च कर दिया। अस्त्र शस्त्रों पर ज़्यादा खर्च करने से देश की आर्थिक स्थिति बिगड़ गई। आर्थिक स्थिति बिगड़ जाने से देश में बुनियादी चीज़ों की कमी हो गई। बुनियादी चीज़ों की कमी होने से सोवियत संघ के अधीन राज्यों की जनता का जीवन कठिन हो गया। इसलिए उन्होंने सोवियत संघ से अलग होने का निर्णय लिया। सोवियत संघ में एक खास बात यह भी थी कि यहाँ जनता को कम कीमत पर आवश्यक वस्तुएँ उपलब्ध करवाई जाती थी। इससे जो घाटा होता था, उसे सरकार द्वारा वहन किया जाता था। लेकिन जब देश की आर्थिक स्थिति बिगड़ी तो उत्पादन कम हो गया। उत्पादन कम होने पर देश में आवश्यक वस्तुओं की कमी हो गई। ऐसी स्थिति में सरकार ने आवश्यक वस्तुओं का आयात करना शुरू कर दिया। इससे आयात बढ़ गई तथा निर्यात कम हो गई। आयात बढ़ने से सरकार का घाटा बढ़ने लगा, जिसके कारण देश की आर्थिक स्थिति और भी खराब हो गई। ऐसी स्थिति में सरकार लोगों की आवश्यकताएँ पूरी नहीं कर पाई। इससे लोग सरकार से नाराज़ हो गए और उन्होंने सोवियत संघ से अलग होने का निर्णय किया। सोवियत संघ में एक दल अर्थात साम्यवादी दल का जो शासन स्थापित किया गया था, वह भी सोवियत संघ के विघटन का कारण बना। लंबे समय तक शासन करते रहने के कारण यह दल जनता के कल्याण के प्रति बेखबर हो गया था।
जनता के प्रति इस दल की कोई ज़िम्मेदारी नहीं थी। इस दल द्वारा जनता की अनदेखी करना भी लोगों के गुस्से का कारण बना। लोग ऐसी शासन प्रणाली की मांग करने लगे थे जिसमें सभी विचारों को महत्व मिले। अतः साम्यवादी दल का सत्तर साल का तानाशाही शासन भी सोवियत संघ के विघटन का कारण बना। क्योंकि सोवियत संघ में लोगों को रियायती दरों पर चीज़ें दी जाती थी, इसलिए सरकार इस बात का ढिंडोरा पीटती थी कि सोवियत संघ की अर्थव्यवस्था पश्चिमी देशों की अर्थव्यवस्था से कहीं ज़्यादा बेहतर है। सोवियत संघ में हर व्यक्ति को रोज़गार और भोजन की गारंटी दी गई थी, लेकिन मुफ़्त में चीज़ें देने के कारण जब सोवियत संघ में आवश्यक वस्तुओं की कमी हुई तो वहाँ के लोगों को इस व्यवस्था की कमियों का पता चला। सोवियत संघ के लोगों को जब पश्चिमी देशों की तरक्की का पता चला तो उन्होंने पाया कि वहाँ के लोगों का रहन सहन उनसे कहीं ज़्यादा गुना अच्छा है। ऐसी स्थिति में उनका अपने देश की शासन प्रणाली और आर्थिक व्यवस्था से मोहभंग होने लगा। वे व्यवस्था में बदलाव करने की मांग करने लगे। अतः प्रशासन में ठहराव, साम्यवादी पार्टी का जनता के प्रति जवाबदेह न होना, व्यवस्था द्वारा अपनी गलतियों को न सुधारना, शासन में खुलापन न लाना, देश की विशालता के बावजूद भी शासन को एक ही स्थान अर्थात मॉस्को से चलाना आदि कुछ ऐसी बातें थी जिन पर तुरंत ध्यान देना ज़रूरी था। इन्हीं कठिन परिस्थितियों के बीच 1985 में मिखाइल गोर्बाचेव सोवियत संघ के राष्ट्रपति बने। यह वह समय था जब पश्चिमी देशों में सूचना और तकनीक के क्षेत्र में क्रांति हो रही थी। मिखाइल गोर्बाचेव ने भी सोवियत संघ को पश्चिमी देशों के बराबर लाने और लोकतांत्रिक रूप देने के लिए परिस्थितियों में सुधार करने का निर्णय लिया। उनके द्वारा जो सुधार किए गए, उनमें दो सुधार प्रमुख थे। पहले वाले सुधार का नाम पेरेस्ट्रोइका था। पेरेस्ट्रोइका का अर्थ समाज का पुनर्निर्माण करना था। इसके अंतर्गत उद्योगों पर सरकार के नियंत्रण को कम किया गया तथा लोगों को निजी संपत्ति रखने का अधिकार दिया गया, जबकि इससे पहले सोवियत संघ में निजी संपत्ति नाम की कोई चीज़ नहीं थी। सब कुछ सरकार का होता था। यहाँ तक कि लोगों के पास जो घर होता था, वह भी सरकार का होता था। लेकिन पेरेस्ट्रोइका के अंतर्गत जब उद्योगों को निजी हाथों में बेचा गया तो इससे देश में एकदम खाने पीने की चीज़ों के दाम कई गुना बढ़ गए, क्योंकि अब तक तो सरकार कम कीमत पर लोगों को चीज़ें उपलब्ध करवा रही थी। दूसरे वाले सुधार का नाम ग्लासनोस था। ग्लासनोस का अर्थ खुलापन लाना था। इस सुधार के अंतर्गत शासन व्यवस्था में खुलापन लाया गया। समाचार पत्रों पर लगे प्रतिबंधों को हटा दिया गया तथा लोगों को सरकारी नीतियों और कार्यक्रमों के बारे में खुलकर अपने विचार प्रकट करने की स्वतंत्रता दी गई। जैसे ही लोगों को विचार प्रकट करने की स्वतंत्रता मिली तो लोगों ने खुलकर सरकार की आलोचना करनी शुरू कर दी और गणराज्यों के लोग सोवियत संघ से अलग होने की मांग करने लगे। इसी बीच पूर्वी यूरोप के जो देश सोवियत संघ वाले गुट में शामिल थे, उन देशों की जनता ने भी सोवियत संघ का विरोध करना शुरू कर दिया। इससे पूर्वी यूरोप के देशों में साम्यवादी सरकारें एक के बाद एक करके गिरने लगी। अतः यह कहा जा सकता है कि मिखाइल गोर्बाचेव ने सुधारों से जिन परिणामों की उम्मीद की थी, वैसा कुछ नहीं हुआ, बल्कि उसका उल्टा ही हुआ। इसका एक कारण यह था कि जब गोर्बाचेव ने सुधारों को लागू किया, तब तक काफ़ी देर हो चुकी थी। तब तक परिस्थितियाँ इतनी खराब हो चुकी थी कि उनको सुधारने के लिए वे सुधार काफ़ी कम और धीमे थे। इसी बीच लोगों की अपेक्षाएँ भी काफ़ी बढ़ गई थी। सोवियत संघ में जनता के एक वर्ग का मानना था कि गोर्बाचेव को ज़्यादा तेज गति से कदम उठाने चाहिए थे। लेकिन गोर्बाचेव ने ऐसा करने में काफ़ी देर लगा दी थी, इसलिए लोगों को सुधारों का ज़्यादा फ़ायदा नहीं मिल पा रहा था। दूसरी ओर साम्यवादी पार्टी के लोग जो सोवियत प्रणाली से फ़ायदा उठा रहे थे, उनका मानना था कि गोर्बाचेव ने सुधार लागू करने में बड़ी जल्दबाजी की। इसके कारण उनके विशेषाधिकार कम हो गए थे। इस खींचातानी में हर तरफ़ से गोर्बाचेव का समर्थन जाता रहा। जो लोग उनके साथ थे, उनका भी उनसे मोहभंग हो गया। उनको लगा कि गोर्बाचेव खुद अपनी ही नीतियों को ठीक प्रकार से लागू नहीं कर पा रहे हैं। लेकिन लोग कम्युनिस्ट पार्टी के पुराने शासन में भी नहीं जाना चाहते थे। इसलिए वे गोर्बाचेव का तख्ता पलटने की सोचने लगे। पंद्रह गणराज्यों के लोगों ने सोवियत संघ से अलग होने की मांग करनी शुरू कर दी। मार्च 1990 में सबसे पहले लिथुआनिया ने सोवियत संघ से अलग होने की घोषणा कर दी। वह सोवियत संघ से अलग होने वाला पहला सोवियत गणराज्य बना। गोर्बाचेव का तख्ता पलटने में बोरिस येल्सन ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। 1985 में जब गोर्बाचेव सोवियत संघ के राष्ट्रपति बने तो बोरिस येल्सिन को कम्युनिस्ट पार्टी का प्रमुख बनाया गया था। जून उन्नीस सौ इक्यानवे में उन्होंने कम्युनिस्ट पार्टी से इस्तीफा दे दिया। इस्तीफा देने के बाद वे चुनाव जीतकर रूस के राष्ट्रपति बन गए। राष्ट्रपति बनने के बाद उन्होंने केंद्रीय नियंत्रण को मानने से इनकार कर दिया। इससे सत्ता मॉस्को से गणराज्यों की तरफ़ खिसकने लगी। दिसंबर उन्नीस सौ इक्यानवे में बोरिस येल्सिन के नेतृत्व में सोवियत संघ के तीन बड़े गणराज्यों रूस, यूक्रेन और बेलारूस ने सोवियत संघ की समाप्ति की घोषणा कर दी। 25 दिसंबर उन्नीस सौ इक्यानवे को गोर्बाचेव ने सोवियत संघ के राष्ट्रपति पद से इस्तीफा दे दिया। इसी के साथ सोवियत संघ का अंत हो गया, क्योंकि पंद्रह गणराज्यों में रूस सबसे बड़ा था, इसलिए रूस को सोवियत संघ का उत्तराधिकारी स्वीकार किया गया तथा सुरक्षा परिषद में सोवियत संघ की सीट भी उसी को मिली। सोवियत संघ ने जो अंतर्राष्ट्रीय संधियाँ की थी, उन सभी को निभाने की ज़िम्मेदारी भी रूस को मिली।